तो फ्रेंड आज हम यहां मसाज मशीन बनाने बाले हैं तो हमें एक जरूरत होगी स्कैप की जो कि आपके जो बोटल वगयर आते हैं स्कैप भी निकल आएगा तो हम इसे कट कर लेंगी आसानी से के समये अच्छी से कट करना है तो हमने इसे अपकट कर लिया अपना ही सारा हमें नीड होगी एक पैन केप की तो इस पैन केप को हमें एंगरना इसे अटा देना और इसके छोटे छोटे तीन पीस कर लेने हैं आप ज़्यादा भी कर सकते हैं यहां मैं तीनी पीस ले रहा हूं इसके तो इने इस तरीके से फिक्स करेंगे एक ट्रैंगल तरीके से यह फिक्स हो जाएंगे जिससे कि इनमें को डिस्टेंस भानी रहा है अब हम इसमें गलू भर देंगे अपने गलू बन के एल्प से कि इसी तरीके से से मां में इसमें भी भर देंगे गलू को कि अग्याओ कि अग्याओ कि अग्याओ कि हमें ध्यान रखना है यह तीन एक को डिस्टेंस पर होने चाहिए अब मैं यह तीन ही यूज कर रहा हूं आप इसमें ज्यादा भी लगा सकते हैं आपको जैसा बनाना हो तो यहां पर हमने इसमें काफी गलू अच्छे से लगा दिया हमें गलू में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करने हैं इसे एक्ष्टा थोड़ी जो हमारी गलू है यह हमारी यह पाइप टाइप की जो हमने लगा हुए है कैप के पाइप कर ते इससे थोड़ा ऊपर ऐसा करन है कि जो गलू हो उससे ऊपर निकली रहे थोड़ी जैसे क्या है अब जब हम मसाज करेंगे तो यह जो प्लास्टिक होगे वो लग जाएगी इसके लगने कर रहे जब रबर हमारी जो है यह गलू निकली रहेगी तो यह प्लास्टिक नहीं लेगी और आराम से मसाज हो अब हमें इसे जो गलू है उससे होने के लिए रख देना है जिसे कि जो हमारी गलू है वो अच्छे से सैट हो जाए करें है अब हम यह जो गेर टाइब की मौटर है तो गेर गेर मौटर लेंगी इसमें मैं यह यह गेर फिक्स कर रहा हूं कि यह ज़ोरी नहीं कि यहाँ यूज करने यह तो यह यह कर रहा हूं क्योंक् empresariat हो जाएगा यहां प्र तो हमने इन दोनों में पहले से होल कर रखा है अपने जो यह गेर है और मौटर के उसमें रॉड में तो हम इसमें आप सिंपल सा एक तार इंसर्ट कर देंगे जो आईरेन का हमारा तार आता है वो वाला हम इसमें तार डाल देंगे और इस तार को हलका सब फोल्ड कर देंगे दोने साइड जिससे की निकले ना थार यह जो हमारी गेर मोटर है यह आपको यहां जो दीपा वाली एससरी जो बल्फ वगएर आते हैं जो लाइट जिसमें गोल-गोल घुमती है उससे ही हमने गेर मोटर निका लिए अब इससे हमें सुपर गलू से यहां पर लगा देना है यहां पर मैं फैवी क्यों की वीच कर रहा हूं कि अब को चारों साइड आराम से लगाना ऐसे कहीं इसे कोई जल्दी नहीं है अब हम इसके स्कूपर इसे पेस्ट कर देंगे और इसे भी थोड़ा सेट होने का टाइम देंगे अगर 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 कि इसम थोड़ा और सपर गलू लगा रहे हैं जिसे कि थोड़ा मजबूत बन जाए द्वारा निकले ना कि अगर इसे रख दिया है इसे जो सैट हो जाए जो हमारी सपर गलू है अब हम इसमें अपनी सप्लाई देंगे आप उसमें फाइब बोर्ट से लेकर ट्वाल बूल्ट दे सकते हैं यहां पर मैं ट्वाल बूल्ट दे रहा हूं यह गेर मोटर है इसलिए सेलोचल रहा है य यहां पर देखिए कि अच्छा वर्ट कर रहा है यहां पर ड्राई इसके ने मेरी इस विजए से थोड़ा आपको लग रहा होगा यह दिक्कत दे रहा है अब बल्कि कि जब आपकी थोड़ी यहां पर कोई ऑईली स्किन होगी या आप कोई ग्रिस टाइप का कुछ भी लगाएंगी जैसे वैसलीन या मूव अगएरा तो यह अच्छे से वर्क करेगा यहां पर ड्राई जिए में क्या होता है जो हमारे यह जो यह हमारी रवर्ड है वो इस से जादा कोछ फ्रेक्शन करती है तो इस वज़े से वह ज्यादा फ्रेक्शन कर रही है जब नहीं हो पा रही अच्छे से जब यहां पर कोई यूज करेंगे तो यह अच्छे स्लिफ होगी या आप कोई भी फैए यूज कर सकते हैं जो आप मसाज में लेना चाहिए क्रीम बगएरा अब इससे बैकपॉन पे भी मसाज कर सकते हैं हाथ पे भी मसाज कर सकते हैं और जो हमारे पैर होते हैं उन पे भी हम इसे मसाज कर सकते हैं थैंक यू फूर बाचिंग दिस वीडियो